Khesari Lal Yadav जी के फंसने से इसमें आपको लग रहा है खेसारी लाल जी को नुकसान है?
हम्म। हम्म।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि वो बहुत बड़ा स्टार है और उस पर एक एक प्रोड्यूसर का सौ सौ करोड़ रुपया लगा है।
जाहिर सी बात है। हम्म। दाग लगा हुआ।
कोई मान लीजिए रत्नाकर जी दस गो फिल्म साइन किए हैं, कोई पाँच गो फिल्म साइन किया है, एगो फिल्म कम से कम पचास लाख का है।
हम्म।
खेसारी जी पचास लाख लेते हैं ना, पचास लाख, पचपन लाख, साठ लाख एक फिल्म का लेते हैं।
ज़्यादा। हम्म।
उसके बाद उनका प्रोडक्शन में एक से डेढ़ करोड़ लग जाता है, लगता है ना? इत, इत, हाँ तो इतना तो लग जाता है, तो इतना पैसा तो फंसा हुआ है ना।
खेसारी जी की बजट दो करोड़ से ऊपर जाती
आप जानते हैं कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो गायक प्रधान इंडस्ट्री है, फिल्म वाली। जब तक मार्केट में गाना नहीं बजेगा एल्बम का, तब तक फिल्म चलेगी नहीं।
नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मज़ेदार बातें हमेशा करता हूं और आज है गणेश चतुर्दशी और भैया आज इधर बगल में शख्स जो बैठे हैं, भैया आजकल विवाद हो रहा है और ये कर रहे हैं या फिर इनके नाम से हो रहा है ये पता नहीं चल रहा है। सोशल मीडिया पर ना खलबली मची हुई है और हर कोई इनको टारगेट कर रहा है। क्यों टारगेट कर रहा है? सच बोलना टारगेट है या फिर ये जानबूझ के कंट्रोवर्सी क्रिएट करना चाहते हैं? कई सारे सवाल, लेकिन पहले चैनल पर स्वागत करते हैं। स्वागत है भैया,
न्यूज़ देखे वाला सभी लोग के गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामना। गणेश जी रउआ घर में मंगल कामना देस।
कैसे हैं?
एकदम फिट फाट तंदुरुस्त।
फिट फाट। लेकिन सवाल सबसे पहले ये होगा कि खेसारी जी लाइव आते हैं और लाइव अच्छा खासा लाइव होता है, तेईस चौबीस मिनट का लाइव होता है और उसमें एक चीज़ कहते हैं कि BIB जी नहीं, मतलब बिना नाम लिए हुए, मतलब कहीं ना कहीं डायरेक्टली टारगेट है कि अगर आपके पास Proof है विवेक सिंह के बारे में या उनकी टीम के बारे में कोई Proof है तो आप Proof शो कीजिए।
BIB जी नहीं। हाँ हाँ हाँ
तो आपने एक वीडियो भी बाकायदा बनाया और उसमें आपने Proof भी दिया। एक ऑडियो क्लिपिंग है, तीस सेकेंड का ऑडियो क्लिपिंग है, आपने डाला है। क्या वाकई में ही ये ऑडियो खेसारी जी का है या फिर आपने डबिंग किया है?
देखिए,
क्योंकि आप स्टूडियो के मालिक भी हैं, स्टूडियो जाते वगैरह रहते हैं, तो आपने कहीं डबिंग वबिंग तो नहीं कर दिया है?
देखिए का बात बा कि खेसारी भाई से हमरा आज भी द्वेष नहीं खे ना pawan singh से बा।
हम्म।
जोना ऑफिस में हम इंटरव्यू देतनी पवन पांडे जी के ह, खेसारी भाई के भी ह, के भी पी चलेला, विकास भाई के भी ह।
जी। जी। जी।
तो अगर उनकरा से द्वेष रही चाहे उनकरा टीम से द्वेष रही तो आज हम हेजी ना बैठल रहती।
हम्म।
बात सही।
हम्म।
दूसरका बात Proof के, खेसारी भाई हमरा लागल, हमरा बहुत आहत भइनी, हम वीडियो बहुत माने काटल दिल से बनैनी, चाहे वो Proof भी डलनी तो बहुत काटल दिल से बनैनी।
हम्म। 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 हम्म।
खेसारी भाई जैसा इतना बड़ा स्टार, इतना बड़ा कलाकार, को लाइव में आके इतना छोटा बात नहीं बोलना चाहिए।
हम्म।
Proof है तो दीजिए।
हम्म।
अगर हम हम तो कहत रहनी कि हमरा लगे बा, आ खेसारी भाई चाहे केहू इंडस्ट्री के केहू होखे, रउआ केहू से पता करे, हम आज ले ऐसा कोनो बातें नहीं बोलले ऊपर आके हमरा माफ़ी मांगे के पड़े।
हम्म। हम्म।
जब तक हमरा लगे कुछ रहेला ना वो तब तक बोले नहीं ना।
हम्म। हम्म।
बात का बा इंडस्ट्री के आज कि जब इंडस्ट्री में कोनो घटना घटता, कोनो भी घटना केहू के संग है, तो उ चाहता कि सपोर्ट हमरा के लोग करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम खेसारी भाई के नहीं कहत, पवन जी के नहीं कहत, सब लोग के कहत नहीं।
हम्म।
केहू के संगे घटना उ आकांक्षा दुबे के संगे हो भइल होखे या केहू के संगे भइल होखे कि हमरा के लोग सपोर्ट करे।
हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे ही कोनो कलाकार सपोर्ट में आके कुछ करे के चाही तब तक ई जौन उनकर अभी तक का हो गइल बा, दू यूट्यूबर लोग हो गइल बा आपन आपन, तो कुछ उनकर यूट्यूबर ई बोले लगत रहे, देखिए वही न्यूजवा में जाके मजा लेने आ गए, हम जा रहे हैं आप क्यों आए हैं, BIB Bijendra Singh मजा लेने आ गया, इसको क्या जरूरत था बोलने का।
हम्म। हम्म।
आज जब आदमी कुछ नहीं खे बोलत तब लोग का कहता केहू साथ नहीं खे देत, केहू बोलत नहीं खे, ई कितना जायज है या कितना गलत है आप बताइए।
हम्म। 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 हम्म।
हम जो भी बात बोले उसमें किसी का कैरियर को बनाने के लिए बोले, किसी के परिवार को बसाने के लिए बोले, ये हमारा उसमें कोई पर्सनल फ़ायदा के लिए तो नहीं बोले।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए मेरे साथ कोई कलाकार रह रहा है, चाहे मैं इंडस्ट्री का एक सेकंड का भी पार्ट हूँ, अगर एक सेकंड भी उस इंडस्ट्री में मैं अपना योगदान दिया हूँ, तो इंडस्ट्री के भले बुरे के लिए बोलना जायज़ है।
हम्म।
उसके बाद जहाँ तक खेसारी भाई का बात है, तो वो जो यूट्यूबर लोग हैं जो ये सब बात बोलते हैं, उनको नहीं मालूम है कि खेसारी भाई जब गाना नहीं गाते थे तब से उनके घर से उनके गांव से मेरा भवधि हो, भवधि माने का काला भात खाए के, उनकरे गांव में हमरा चाचा के शादी भइल बा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज शादी करावे वाला ही हवन khesari lal yadav.
हम्म।
कि जब लड़की के बात आइल, जब आइल कि धाना डी के लड़की ही ह, तो स- हम शूटिंग करत रहनी यही जी देव, देवरा खोदी कांटी से ए, वो स्टूडियो है ए, सिटी में, वहाँ पे हुनकरे से हम पूछनी खेसारी भाई से कि एगो लड़की आइल भी है नाम से अ, हमारा चाचा खातिर, तो उ- उहे कहले खेसारी भाई कि बहुत अच्छा परिवार हो, आँख बंद करके शादी करी, उनकरा घर के लड़की बड़ी अच्छा होली सर।
हम्म। हम्म।
खेसारी भाई वो समय हमार वो रिलेशन हो, वो चीज़ हो। तो हम अगर खेसारी भाई पर कुछ होता, हमार तो बात गलत ना निकलल।
हम्म।
मैनेजर के काम, हम तो किसी एक पार्टिकुलर का नाम नहीं रख रहे हैं, उनके टीम में बीस पच्चीस लोग हैं, हैं कि नहीं?
हम्म।
फिल्म का लोग अलग मैनेजर है, अ, स्टेज देखता है अलग मैनेजर है, एल्बम देखता है अलग मैनेजर है, उनका खाली मैनेजरे हैं।
हम्म।
और रहना भी चाहिए।
हम्म।
तो अगर खेसारी जी 24 घंटा काम करे वाला आदमी है, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, इंडस्ट्री जानती है या एक पब्लिक भी जानती है, तो वो मैनेजर कोई रखा तो किस लिए रखा?
अच्छा एक बात बताइए, आपने ये चीज़ कहा तो खेसारी जी लाइव में आके कह देते हैं कि हमारे टीम जो है वो हमारे लिए काम करती है, हमारे फिल्मों के लिए, हमके गाने के लिए।
आ, आज भी ना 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 तो एक और बात सुनिए ना, आज भी हम कहतनी कि उ जौन भी बात ओ बेरा कहवावल गइल, आपन इज्जत बचावे खातिर खेसारी भाई के मोहरा बना दिया।
उन्होंने ये नहीं किया कि भाई वो मेरे टीम से इस तरीके से है। हम्म। हम्म। ये कैसे कह सकते कि खेसारी जी को जबरदस्ती को इतना बड़ा सुपरस्टार को कोई कैमरा ऑन करके बुलवा सकता है?
अरे वो बहुत
मतलब इस तरीके से मैं मतलब कैसे ये कैसे आप Proof कीजिएगा इस चीज को लेकर?
सुनिए ना, बहुत मुलायम आदमी है Khesari Lal Yadav, बहुत ए, क्या करते हैं, पारिवारिक है, सामाजिक है, उससे दोस्ती कर लीजिएगा ना और आपसे लगाव हो जाएगा ना, तो आपके साथ है, है, जाके दरिया पर सूते में ओकरा टाइम ना लगे, ऐसा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप बुलवाने की बात कर रहे हैं, वो जान काट के दे देगा, वो अपना पूरा धन दे देगा दोस्ती यारी में, वो है, उसका नाम है Khesari Lal Yadav.
तो मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि अभी भी खेसारी जी मतलब जो उनके टीम के आसपास के जो इर्द गिर्द के लोग हैं वही लोग इस तरीके से वो फिर से कंट्रोवर्सी क्रिएट कर उस चीज़ को ख़त्म नहीं करना चाह चाह रहे चाह रहे?
नहीं नहीं नहीं, वो बोलले ओकरा बाद मंगले Proof.
हम्म।
देखिए अगर हम वो तीस सेकेंड के अगर चीज़ ना देले रहती तो आज सारा लोग हमरा के गाली देत, सारा लोग गरियाइत कि ना कि Bijendra Singh झूठो आके सब कहेले, झूठो चीज़ कहेले।
हम्म। हम्म। हम्म।
जगह pawan singh वाला मामला में लोग कहलक कि Bijendra Singh इतना बड़ा दहीगर तो काहे नहीं चल जात, लेकिन जब उहे उनकर मेहरारू आके बोल दिली सेम बात तो सब जना चुप हो गईले।
हम्म। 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 हम्म।
आज जब हो गई ओकर बाद सब जना चुप हो गईले। अब प्रोसेस ई करे के बा हमनी के कि खेसारी भाई के ए इंडस्ट्रीज में कैसे फैन से लियावे के बा।
आप क्या कर रहे हैं खेसारी जी के? अ, चलिए ठीक है, आप कह रहे हैं कि बार बार की वापसी आना चाहिए, वापसी आने चाहिए खेसारी जी को, आप कैसे लेके आएगा?
हम
जीएम जी की तरफ से आपने बात किया, पहल किया, या फिर इसके जो जो भोजपुरी के जो बॉस कहे जाते हैं यशी फिल्म्स, क्या उनसे आपकी बात हुई है?
नहीं, हाँ
क्योंकि अगर निकालने में यदि किन्हीं का नाम जाएगा तो वो सबसे आगे है, तो किस तरीके से आप करेंगे?
हम बताएंगे, हम बताएंगे नहीं। आप अभी देखिए किसका नाम है, यशी फिल्म के मालिक का नाम है, अभी बात हुआ है।
हम्म। हम्म।
भोज Khesari Lal Yadav जी के फंसने से इसमें आपको लग रहा है खेसारी लाल जी को नुकसान है?
हम्म। हम्म।
bhojpuri film इंडस्ट्री को बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि वो बहुत बड़ा स्टार है और उस पर एक एक प्रोड्यूसर का सौ सौ करोड़ रुपया लगा है।
जाहिर सी बात है। हम्म। दाग लगा हुआ।
कोई मान लीजिए रत्नाकर जी दस गो फिल्म साइन किए हैं, कोई पाँच गो फिल्म साइन किया है, एगो फिल्म कम से कम पचास लाख का है।
हम्म।
खेसारी जी पचास लाख लेते हैं ना, पचास लाख, पचपन लाख, साठ लाख एक फिल्म का लेते हैं।
ज़्यादा। हम्म।
उसके बाद उनका प्रोडक्शन में एक से डेढ़ करोड़ लग जाता है, लगता है ना, इत, इत, हाँ तो इतना तो लग जाता है, तो इतना पैसा तो फंसा हुआ है ना।
खेसारी जी की बजट दो करोड़ से ऊपर जाती हम्म।
आप जानते हैं कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो गायक प्रधान इंडस्ट्री है, फिल्म वाली। जब तक मार्केट में गाना नहीं बजेगा एल्बम का तब तक फिल्म चलेगी नहीं, तब तक फिल्म का कोई रेपुटेशन होगा नहीं।
हम्म। वैल्यू नहीं है।
तो सारे प्रोड्यूसर, हम नहीं कर रहे, हम ही कर रहे हैं, सारे जितने बड़े बड़े प्रोड्यूसर हैं, जब बड़े बड़े और भी लोग हैं, क्योंकि खेसारी भाई के पीछे बहुत बड़ा लॉबी है म्यूजिक इंडस्ट्री के भी, जो म्यूजिक कंपनी वाले हैं, वो सारे गामा हो चाहे और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, वो सब लोग एक यूनिटी बना के आ वो इस पे बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मेन बात देखिए, कंपनी को मनाने का नहीं है, कंपनी कभी नहीं चाहेगी कि हम हो चाहे कोई हो कि हम गायक से लड़े। मेन है कि खेसारी भाई को इस विषय को मनाया जाए। तो खेसारी भाई हमार डायरेक्ट तो ना बात भइल है, लेकिन इनडायरेक्ट उनके सारे परिवार से बात हुआ है।
आपने बात किया खेसारी जी से? मतलब मेन डायरेक्टली परिवार से क्यों, खेसारी जी से क्यों नहीं?
सब खेसा
आपने खेसारी जी के सामने क्यों नहीं अपनी बात पेश की? डायरेक्ट आप आप क्यों नहीं खेसारी जी के पास गए कि खेसारी जी आप इस तरीके से आप आपको मैनिपुलेट किया जा रहा है?
हम जा रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, आप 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 सब चीज़ हम ए, कैमरे पे ही बोल देंगे तो ठीक नहीं रहेगा। आप कहिएगा कि आके काहे बोल रहा है, पब्लिसिटी कमाना चाह रहा है।
हाँ बिल्कुल।
हम बहुत जल्दी आपको दिखेंगे कि हम बॉम्बे जा रहे हैं, खेसारी भाई के घर पे भी जाएंगे और सारा चीज़ मैटर हम आपको बता दें कि एक महीना के अंदर अगर माता रानी कहेगी और जैसा प्रोसेस चल रहा है तो एक महीना के अंदर खेसारी भाई इस एग्रीमेंट से बाहर आ जाएंगे और बहुत जल्दी ये केस निपट जाएगा।
हम्म। फैंस से क्या कहिएगा, खेसारी के फैंस जो इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए कुछ मैसेज दीजिएगा थोड़ा।
देखिए देखिए अभी का बानू, अभी रउरा लोगिन से हाथ जोड़ के निवेदन बा, ऐसन कोनो बात मत बोली लोगिन जोना में केस से संबंधित नुकसान होखे। काहे तो ई मामला बहुत आगे बढ़ गईल बा और ई अब राय शुमारी के प्रोसेस में बा। हम जानत तानी कि जब राय हो जाई आ गाना उनकर आवे लागी तो यही में से कुछ लोग कूद कूद के कही कि हम करैनी है, हम करैनी है, लेकिन जो कराएगा वो बोलेगा नहीं, क्योंकि ये कराने वाला BIB Bijendra Singh भी नहीं है, बड़े बड़े लोग करा रहे हैं, इस मैटर को सॉल्व करा रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो अब रउआ लोग निश्चिंत रही। आ हमार जहाँ तक अनुमान बा, हम झूठ ना बोली कबो, जेंगा चलता तो संभवतः हम तो ई ना कहम कि पक्का गारंटी के साथ एक महीना के अंदर यानी देवी गीत खेसारी भाई के सुने के मिली रउरा लोगन के, इतना हम गारंटी करते हैं।
Thank you भैया हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद।